पिष्फ्ली के आक्षर में आपको अपने बात की थी पोसेट के उचक तथा निम निड़की पोसेट के उपसमुचे पोसेट के उपसमुचे कि उच्चक और निम्नक की अपने बात किछे एक छोटा से एक जामपल देखें उसी के पारपन कि माली जी अपने पास ये एक पोसेट है इस तरह का कोई पोसेट है A, B, C, D, E और F ये पोसेट है A less than equal to इसका उपसमुच्चे B है और B में अव्योव है A, B और C A, B और C आप देख रहे हैं कि A, B, C ये इसके अव्योव है तो B के उपरी परिवंद है अपर बाउंड है वो कौन कौन से है A के अव्योव होंगे जो B के परतेक अव्योव के साथ में जिनका B के परतेक अव्योव के साथ में सम्मंद है और तक B के परतेक अव्योव का उस अव्योव के साथ में सम्मंद है तो आपन देख रहे हैं कि उपरी परिबंद में आपके पास है C है, D है, E है और F यह सारे उपरी परिबंद है और इन उपरी परिबंद में सबसे थोटा है वह उसका क्या करनाता है? उच्चक करनाता है तो इस B का उच्चक उच्चक है वो कौन सा है? सी है यह तो परीपरीबंद यह सी है अब आप देख रहे हैं कि बी का बी का निमन परीबंद आप देख रहे हैं कि आसा कोई भी अव्योग नहीं है जिसका इस बी के परते कोई युग के साथ में समन्द हो तो इसमें निमन परीबंद नहीं है निमन परीबंद नहीं है तो इसका मतलब बी का निमनक भी विद्यमानी है कि निमन परीबंद में सबसे चोटे की बात अपन सबसे बड़े की बात तो निमनक होता है जब निमन परीबंद नहीं है तो निमनक कहा से होगा निमनक विद्यमान नहीं है तो यह दो पोसेट है इस पोसेट का उप्समुच्चे है वी का उप्री परिवन्द उपरी परिबंद C,D,E,F हैं और तो इन उपरी परिबंदों में से सबसे छोटा वह C है और C जो आपका है यह सारे उप्री परिबंद हैं, इस समुच्चे A के, जो समुच्चे A है, इसके यह अव्यों, तीन अव्यों हैं, इनके यह सारे उप्री परिबंद हैं, और उप्री परिबंदों में सबसे छोटा उगों सा है C है, C अपका उच्चक है, इस उप्समुच्चे B का, अब देखरें इस समुच्चे का कोई निम्न परिबंद नहीं है तो निम्न परिबंद नहीं है तो निम्नक भी विद्यमान नहीं है यह तो तीन अविवका समुच्चे था अब अपन बात करेंगे नेक्स्ट डेफिनेशन जालक की जालक पोसेट आपके पास है जनरली जालग को लेटिसेज बोलते है इसलिए जो पोसेट अपने यहाँ पर दो लेंगे उस पोसेट को एल सिंबल से वैक्त करेंगे किसे एल सिंबल से लेटिसेज जालग की अपने बात करें तो यह तो पोसेट आपका है एल लेस्टेन यह आपका जालग कहलाता है यह दी यह दी इसके किने भी दो अव्यों बी दो अव्यों से बने उप्समुचे जानल यह पन एबी सिंबल बज़ करेंगे का उचक तथा निम्लक विद्यमान है विद्यमान हो तो यह जो आपका पोसेट है वो किस में बदल जाएगा लेटे से जो बदल जाएगा जालग में बदल जाएगा उप्समुचे यह भी है के उच्चक को इस तरह का सिंबल से वैट करेंगे इसको क्या करते है से निरुपित करते है करते है इसे ए तथा बी का समिलन ए तथा बी का समिलन जोइन कहते है उप्समुचे ए बी के निम्नक को ए उल्टा वी लगेंगे ए मीट वी से निरुपित करते हैं इसे ए तथा बी की अवसंदी मीट करते हैं उच्चक है उप्री परिबंध है अर्था यह अपने पास इस तरह से कहें कि यह तो उप्समुचे ए बी है इस उप्समुचे ए बी क्या है हमें आपके पास है ए जोइन पी यह क्या चीज है यह आपका सुप्रीमम है इस उप्समुचे का और ए मीट भी है वो इस उप्समुचे का इन्फिमम है इन्फिमम है निम निमनक है तो ए जोइन पी क्या चीज है सुप्रीमम है अप्समुचे ए बी का ए मीट भी इन्फिमम है इस उप्समुचे ए बी का नॉट करके लिखें अपने पास है कि यह जो आपके पास है उप्समुचे अपन ले ले जिसके अंदर सेम योग योग है ए एक का एक के साथ में जोइन वो क्या होगा एक खुद होगा और एक का एक के साथ में मीट वो भी एक खुद होगा वो भी एक अव्योग खुद होगा उन दोना का जोइन एक खुद होगा इन दोना का मीट है वो भी एक खुद होगा दूसरा स्पेश्ट आपके पास है कि A जोइन भी बराबर B जोइन ए तथा A मीट भी बराबर B मीट ए और तथा यह दो रिलेशन आपके पास है वो कॉमूटेटिग प्रॉपर्टी है करम भी निमेता गुंदरम का फूलो भी करता है करम भी निमेता है यह आपके पास है डिफिनिशन से ही कलियर है एक अपन और देखें आपके पास है एक एक जाम्पल के रूप में देखें कि आपका एक पोसेट आपका है नेचरल नमबर का सेट है जिसके अंदर लैस्तन इकॉल टू यह सिंबल ही है इस तरह का बल परिपाशित है यह पोसेट है एक आपका प्राकर संख्याओं का समुच्चे है तो इस पोसेट के अंदर और बी एंद के व्यों है और इन दोनों का जोइन वो क्या होता है वो इस तरह से डिफाइन अपने के वास्ता है अब इस तरह से परिवाशित करते हैं मेकजिमम ओफ ए एंड बी ए और बी में जो मेकजिमम है एलिमेंट से वो ही इन दोनों का जोइन होता है और ए मीट भी है वो इस समुच्चे ए बी में जो मिनिमम है वो ही इसका क्या कलाता है मीट कलाता है निमनक होता है वो आपके पास से इस तरह से अपन परिवाशित करते है तो पोसेट इता में ए और बी में आपके पास जोइन और मीट अपन निमन परकार से अपन परिवाशित करते है दोवारा परिवाशित करते है यह इस तरह से परिवाशित क्यों करते है क्योंकि N जो नेच्रल नमबर का सेट है इस नेच्रल नमबर का सेट आपके पास है इसमें 8, 2, 3 इस तरह का नेच्रल नमबर का सेट है A और B N के होई हो है इस के अंदर जो समंध है आपके पास less than equal to का समंध परिपाशित है तो आप देख रहे हैं कि ए यह जो पोसेट है तो ए लेस्टन इकल टू ए है ए लेस्टन इकल टू बी है ए लेस्टन इकल टू ए है ए लेस्टन इकल टू बी है तो यह इंप्लाइज करता है क्या ए है वो आपके पास है इस पोसेट का का जो उपसमुच्य है ये भी है ये जो आपका है उपसमुच्य ए भी का क्या है निम्न परिबंद है और आप देखते हैं कि निम्न परिबंद जित और अन्य कोई निम्न परिबंद होंगे उन निम्न परिबंद में सबसे बड़ा ए होगा सबसे बड़ा क्या होगा ए होगा तो आप देख रहे हैं कि समुचे अपना बास और पे रे भी लिया और साथ में आप देख रहे हैं कि ए है इस समुचे ए बी का निमनक भी होए निमनक भी है ए तो ये जो ए है वो कहा है इन एलिमेंट्स ए बी में जो सबसे मिनिमूम है वही एलिमेंट्स ए है क्यों आप देख रहे हैं कि A less than equal to B है तो ये मिनिमूम भी एलिमेंट्स हो गया तो ये अप इसका क्या हो गया निमनक है तो निमनक अपने पास है नेचरल नंबर का सेट है N के अंदर वो निमनक ये A मीट B है वो अपन मिनिमूम ओफ A and B दोरा डिफाइन करेंगे दूसरा एक्जम्पल अपन ये देखें कि ये पोसेट अपका है पावर सेट है सेट अक्स का इसमें लिसन अपका ये है पोसेट है जाँ पी एक्स परिमित समुचे एक्स का घाद समुचे पावर सेट है गाद समुचे आपका है और ये जापोसेट है वो एक जालक है जालक है क्योंकि इसके किनी भी दो आप्यों ले लें कोई भी दो समुचे ले लें जासे ए और बी अपन पी एक्स के कोई दो अव्यों ले लें पी एक्स के अव्यों है तो मिन्स क्या है ए सबसेट है एक्स का तता बी है वो भी सबसेट है एक्स का बी सबसेट है एक्स का और अपन देखते हैं कि ए है ए जो है वो सबसेट होता है ए यूनियन बी का तता बी है वो भी सबसेट है ए यूनियन बी का तो इसका मतलब है कि ए यूनियन बी है वो ए और बी का उपरी परिबंद है यह और बी का क्या है उपरी परिबंद है और यह उपरी परिबंद में सबसे छोटा होता है तो ए और बी का जोईन है वो अपन इस तरह से परिपाशित करते हैं ए यूनियन बी की तरह है बात अपन करें, तो अपन देख रहें कि A intersection B है, वो सबसेट होता है A का, तता A intersection B है, वो सबसेट होता है B का, तो A intersection B है, वो अपका निम्न परिबंद है, उपसमुचे A और B का है, किस उपसमुचे जिसके अंदर, अब यह Capital A और Capital B है, उसका निम्न परिबंद है A intersection B, और इन निम्न परिबंद में सबसेट होता है, यह, अर्थ-अर्थ, A meet B है, वो अपन इसमें, पावर सेट में इस तरह से Define करेंगें, A intersection B के रूप में है, A intersection B के रूप में है, बाकि नेक्स्ट क्लास में देखेंगें, Thanks Students.